Good morning. Varkala में आखिरी दिन, तीन दिन हो गए मुझे, तीन नाइट्स रुका मैं यहाँ पे, बड़ा मजा आया। चौदह नवंबर, पंद्रह नवंबर और सोलह नवंबर दो हज़ार बीस। अच्छा लगा यहाँ पे वर्कला में, काफी कम भीड़ थी आ, कोरोना के कारण। इस तरह की डॉर्मेट्री है यहाँ पे, आपको तीन सौ रुपये में डॉर्मेट्री मिल जाएगी। एसी लगा हुआ है मेरे पीछे, जैसे देख सकते हो, काफी अच्छा है। सिक्स बेड मिक्स डॉर्मेट्री बोलते हैं इसे, देख सकते हो। एक दो तीन चार पाँच छः, छः इस तरह की डॉर्मेट्री है। और मेरे पीछे ये देख सकते हो लॉकर्स है, इसके अंदर आप अपना सामान रख सकते हो। और जाते हैं आज वर्कला रेलवे स्टेशन, और उससे पहले आपको थोड़ा सा और हॉस्टल दिखा देता हूँ। मेरी ट्रेन थी वैसे आज तिरुवनंतपुरम से, तिरुवनंतपुरम से चलेगी वो और चालीस पचास मिनट में फिर वर्कला पहुंच जाएगी और वहां से हम अपनी ट्रेन को बोर्ड करेंगे। ये है पूरा हॉस्टल, देख सकते हो, काफी अच्छा हॉस्टल। यहाँ पे डार्ट बोर्ड लगा हुआ है, गिटार रखे हुए हैं, आ, ये थोड़ा सामान है लाइब्रेरी और फन के लिए। यहाँ पे हम जेंगा खेलते हैं। यहाँ पे वर्क फ्रॉम होम अगर आप लेते हो तो इस तरह से काम कर सकते हो। यहाँ पे लोग करते हैं, वीकेंड्स में आके काम करते हैं, ये देख सकते हो। यहाँ पे किचन भी है और यहाँ पे फोटो खिंचा सकते हो आप, कुछ आर्ट वगैरह बनी हुई है। यहाँ पे किचन है जहाँ पे आप अपना खाना ला के बना सकते हो। तो वर्कला रेलवे स्टेशन पे लगभग <clears throat> बारह बजे तक हमें पहुंच जाना है। और ये है बालकनी, यहाँ पे बैठ के आप आराम से रिलैक्स करो और इस व्यू के साथ चिल मारो। यहाँ पे गिटार रखा है, मैं तो यहीं पे बैठ जाता हूँ और एंजॉय करता हूँ। बारिश चल रही थी यहाँ पे दो तीन दिन से, काफी बारिश थी। अभी तो धूप निकली हुई है, वरना बारिश का ही मौसम रहता था यहाँ पे हमेशा। आ, तो इस तरह की है हॉस्टल की कंडीशन। ऊपर छत है और ये तो मैंने आपको दिखाई दिया डोरमेट्री रूम कैसे हैं, देख सकते हो। तो चलते हैं वर्कला रेलवे स्टेशन और दिल्ली पहुंचना है। उन्नीस तारीख को दिल्ली पहुंचेंगे, सत्रह को आज आज सत्रह नवंबर है तो उन्नीस तारीख को पहुंचाएगी। पचास इक्यावन घंटे ऐसे लगते हैं पहुंचने में दिल्ली। कन्याकुमारी से ट्रेन अवेलेबल नहीं थी तो इसीलिए तिरुवनंतपुरम से करी, वहां पे अकोमोडेशन अवेलेबल नहीं थी इसीलिए वर्कला से बोर्ड करूंगा। चलो चलते हैं। तो निकल रहा हूँ यहाँ से हॉस्टल से।
लगभग साढ़े नौ बज गए हैं और काफ़ी जल्दी निकल रहा हूँ, थोड़ा सा और लोकल अराउंड घूम लेंगे। ये एग्जिट कर रहे हैं। वर्कला से ट्रेन होगी हमारी ट्वेल्व ट्वेंटी पे, इसका मतलब हम बहुत जल्दी जा रहे हैं कंपेयर टू कितना टाइम हमें लगेगा। ये लास्ट टाइम देख लो। और ये वो गली है पतली सी जिसके अंदर से हमारा होते हुए जाता है रास्ता। रात में बिल्कुल अंधेरा हो जाता है। बहुत नेचर के अंदर बहुत अच्छा लगता है यहाँ पे। तो ब्रेकफास्ट करते हैं और ट्रेन पकड़ते हैं, टाइम काफ़ी अपने पास। तो मास्क लगाना यहाँ पे काफ़ी ज़रूरी है। सुबह सुबह कोई नहीं है यहाँ पे, अभी टूरिस्ट तो है ही नहीं है। तो ये देखो, ये एक चीज़ होती है जो ऐसे कर्वी रोड होता है तो ये वाला मिरर लगा रहता है जिससे दूसरी साइड का आपको आसानी से दिख जाता है कि अगर कोई आ रहा हो। वैसे तो गाड़ी की आवाज़ आ जाती है, लेकिन अगर हो तो, तो जैसे अब यहाँ से कोई जा रहा है तो उस तरफ से कौन आ रहा है ये दिखाई देता है उस मिरर में, इसलिए होते हैं ये। बहुत कम टूरिस्ट वगैरह यहाँ पे सब हैं, जो लॉकडाउन से पहले फंस गए थे सिर्फ वही हैं, अभी कोई आ नहीं रहा, बाहर के टूरिस्ट तो आ ही नहीं रहे हैं, बस जो पहले के हैं वही है। और अभी कम है थोड़ा टूरिज्म। तो रेलवे स्टेशन में रेलवे स्टेशन में बहुत अच्छा खाना नहीं मिलता है, इसीलिए पहले सोच रहा हूँ कि यहाँ से ही कुछ खरीद लेंगे, उसके बाद चलेंगे। ओह hi, do you remember me?
Of course I remember you. Yeah, from Delhi. How you doing?
इनको हम मिले थे दीपावली पे।
Oh, बहुत अच्छा है।
इनको हिंदी आती है, हिंदी गाने आते हैं,
आप कैसा है?
इनको सब कुछ आता है। इन्होंने बहुत कराओके मचाया उधर, हमने बहुत एंजॉय किया दिवाली पर। अभी you you are also here for breakfast?
Yes, I'm going to get some chai.
Okay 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 so chai, okay okay चलो चाय पीते हैं यहाँ पे जरा, उसके बाद निकलेंगे।
Yeah. Chai chai.
This is the third time I am coming here.
You saw, yeah, they have a nice chai.
Yeah
Yes, and also, oh, yummy. Thank you so much.
तो यहाँ से अब हम दोबारा से निकल रहे हैं वर्कला रेलवे स्टेशन पे जाने। हंसी आ रही है मैडम को। आ, काफी सारी हमने बातें करी, एक घंटा यहाँ पे बैठे, उसके बाद अब जा रहे हैं दोबारा से कुछ नाश्ता पानी लेंगे। What do you want to say to my viewers?
Uh, okay, what can I say? My name is Christina. Um, I'm living in Kerala right now. Maybe I will leave, I don't know, after Christmas. And I met this guy, amazing, like, uh, yeah, three days ago.
Yeah. <laughs> Thank you.
And we had an amazing time singing karaoke and Diwali time.
Diwali. <laughs> And and she is a very uh, good singer also.
Beautiful, very beautiful. And all the best.
Uh, she uh, she sings in Hindi. Hindi. She sings.
Oh, yeah.
इनको बहुत सारे हिंदी गाने आते हैं ना, थोड़ा थोड़ा नहीं, बहुत सारे आते हैं इनको, बहुत सारा आता है और हिंदी गाने पूरे आते हैं इनको।
Just thoda thoda. Correct, correct.
लिरिक्स बताओ, ये पूरा गाना गाते हैं और ट्यून पे कराओके चल रहा था। और कराओके में ऐसा होता है कि ट्यून चलती है बैकग्राउंड में, ट्यून चलती है और हम गाते हैं लिरिक्स। तो लिरिक्स मतलब देख के भी फिर भी ट्यून, उसकी टोन क्या है वो इनको सारे बता दे। हम्प्टी शर्मा की दुल्हनिया, करण जौहर के और पता नहीं कौन कौन से सारे गाने इनको। I was so amazed, man.
Thank you.
Really, really, very impressive.
Thank you. <laughs> Thank you so much. Okay, have a nice trip.
Bye bye.
Okay, be safe and uh, all the best to you. Okay, bye.
Bye bye.
Bye. Yeah, making the parotas. Look at this.
तो पहुंच गया वर्कला रेलवे स्टेशन। यहाँ का नाम है वर्कला सेंट्रल नहीं, वर्कला जंक्शन नहीं। मैं तो इसलिए कंफ्यूज हो रहा था, कई बार इस अलग अलग नाम से दो स्टेशन होते हैं एक ही सिटी में। <clears throat> तो इसका नाम है वर्कला शिवागिरी, इसीलिए मैं कंफ्यूज हो रहा था कि मैं गलत तो नहीं आ गया हूँ। तो वो मैंने कंफर्म कर लिया, यही है सिर्फ एक रेलवे स्टेशन और यहाँ पे स्टॉप भी है उस ट्रेन का जो ट्रेन मुझे बोर्ड करनी है। <clears throat> वहाँ से वो त्रिवेंद्रम से चलने वाली है ट्रेन और फिर वो यहाँ पे पहुँचेगी लगभग बारह बीस के करीब पहुँचेगी। Train number zero two six two five. इसकी जर्नी आपको दिखाने वाला हूँ आज मैं, वर्कला से लेके पूरा नई दिल्ली तक। वैसे वो ट्रेन चलती है त्रिवेंद्रम से, जहाँ से मैंने बुक करी है। मैंने बुक करी है पीछे से, पर मैं बोर्ड करूंगा यहाँ से। क्यों? क्योंकि त्रिवेंद्रम में अकोमोडेशन मुझे नहीं मिली थी और वर्कला की अकोमोडेशन ए वन, मज़ा आ गया हॉस्टल में रुक के। और अब करेंगे यहाँ से रेलवे की यात्रा शुरू। लगभग इक्यावन पचास इक्यावन घंटे लगेंगे मुझे यहाँ से नई दिल्ली तक पहुँचने के लिए। सेकंड सिटिंग की बुक करिए छः सौ तीस रुपये में। तो यहाँ पे आपको कई जगह पे इस तरह के नल लगे हुए दिखेंगे जिसमें काफ़ी साफ सफाई है और बहुत अच्छी क्वालिटी का पानी भी है। पहले के मुकाबले पानी की क्वालिटी सुधरी है Indian Railways की। अब बस खाने पे ध्यान देना है। ये अपनी ट्रेन आने वाली है zero two six two five. सही टाइम पे आ रही है। ग्यारह पचास का टाइम था पहुंचने का और ग्यारह पचास पे पहुंच रही है। हाँ, पचास घंटे की जर्नी Indian Railways में, वो भी सेकंड सिटिंग में। चैलेंज होने वाला है, लेकिन प्लस पॉइंट ये है कि अभी काफी साफ सफाई है और भीड़ ज्यादा चल नहीं रही है। जो भी एंटर कर रहा है उसका पूरा नोट हो रहा है, पी एन आर से लेके नाम, फोन नंबर नहीं दिया था, सब कुछ बाकी नोट हो रहा है यहाँ पे। तो एक्स्ट्रा लोग यहाँ पे स्टेशन पे आ नहीं सकते, तो अपने सेकंड सिटिंग में पहले ऐसा होता था कि जो जनरल कोच की जो भीड़ है वो भी आ जाया करती थी, तो ये होता था पहले। अभी तो ठीक है, जितने लोगों की रिजर्वेशन है उतने लोग ही स्टेशन पे एंटर कर रहे हैं, उतने ही लोग ट्रेन में भी बैठेंगे। तो अभी भीड़ उस हिसाब से, मतलब ये एक पॉजिटिव पॉइंट है। पर फिर भी यार सेकंड सिटिंग में कोई स्लीपिंग का कुछ जुगाड़ नहीं होता है, तो वो जुगाड़ करके किसी तरह सो जाते हैं। मतलब आप तो सो सकते हैं। पहले तो भाई साहब सेकंड सिटिंग में भी सफ़र करना एक बहुत बड़ा चैलेंज होता था। अभी तो जनता भी कम है और मैनेजमेंट भी थोड़ा बेटर है पहले से। देख रहे हो पानी कैसा लगा हुआ, पानी, साफ सफाई सब इम्प्रूव हो गया, काफ़ी इम्प्रूव हो गया। खाना खाना बचा है। आ गई ट्रेन। सिर्फ एक मिनट का स्टॉप है, तो जनरल में हमें डी टू में चढ़ना है। ये स्लीपिंग का कोच है, मेरे ख्याल से इसके पीछे होना चाहिए। Sir D two coach, D two D two D two S two second sitting चढ़ सकते हैं इसमें? Sir D two coach, D two D two D two D two आगे, डी टू आगे होता है। अभी स्लीपिंग के में चढ़ गए हैं। वैसे अपना कोच है डी टू, उन्होंने बोला अभी चढ़ जाओ, एक मिनट का स्टॉप है। तो जा रहे हैं हम स्लीपर कोच में से होते हुए अपने कोच पर डी टू। ये भी स्लीपिंग कोच है। अभी तो काफी साफ है train. D two D D two coach straight, this is D two coach, D two.
D two.
Fifty six ढूंढना है अभी, डी टू कोच यही है।
डी टू यही है।
फिफ्टी सिक्स, यस मिल गई सीट। काफी साफ सफाई है, क्लीन।
आपकी फाइनली मिल गई ट्रेन। ये देखो साफ सफाई कितनी है, क्लीन एकदम। ये रेडी टू ईट खाना है वन फिफ्टी।
बिरयानी का रेट में नाइन्टी रुपीज।
हाँ
क्या भाई क्या भाई
वन फिफ्टी।
क्या भाई वन फिफ्टी।
पैकिंग बस इसकी अच्छी है, packing is good.
Yeah, packing was good.
But this is only rice and that too only maybe hundred grams.
Bro.
यहाँ पे हम सब हंस रहे हैं क्योंकि ये जो आप पैकिंग देख रहे हो, ये पैकिंग तो ठीक है डेढ़ सौ रुपए में, लेकिन इसके अंदर का जो खाना है वो डेढ़ सौ रुपए के हिसाब से नहीं है। हंड्रेड ग्राम्स चावल और थोड़ी सी करी। जैसे ये डब्बा खुला यहाँ पे हम सब हंसने लग गए।
क्या भाई കടലേന്ന് ഇല്ലെന്ന് തോന്നുന്നു. ഇതിന് പായസം പോലെ വേറെ
खाने में कैसा है? खा बढ़िया। चलो खाने में तो पांच में से कितने नंबर दोगे? Three, three out of five. चलो भाई टेस्ट में तो नंबर ले गए कम से कम, पर क्वांटिटी और जो इसके अंदर मटेरियल निकला है वो डेढ़ सौ रुपए के हिसाब से नहीं है। नहीं भैया बोल रहे हैं टेस्ट में फाइव आउट ऑफ फाइव, मतलब कि बहुत अच्छा लगा है भैया को आ, खाना, मतलब टेस्ट में ठीक लगा है। वैसे थ्री आउट ऑफ फाइव दिया है वो सब मिला के, पैकेजिंग कॉस्ट सब मिला के थ्री आउट ऑफ फाइव। तो इस बार मज़ा आ रहा है, अलग ही तरह की खिड़कियां हैं यहाँ पे, अलग ही तरह का सेटअप है, बहुत क्लीन लग रही है सब कुछ, मतलब ऐसा लग रहा है कि इंडियन रेलवे में मैं हूँ ही नहीं। ये देखो बहुत सही, मेरा सामान ऊपर रखा हुआ है, एक बैग यहाँ टंगा हुआ है, बहुत कंफर्टेबल लग रहा है यहाँ पे। अभी देखते हैं नॉर्थ की तरफ जब जाएंगे तो कैसा लगता है।
तो देख सकते हो काफी क्लीन इस बार मेरे को ट्रेन मिली है, Thiruvananthapuram New Delhi train number zero two six two five. काफी क्लीन, मजा आ रहा है इस बार जर्नी में। और वेदर एकदम एक नंबर, वेदर का ही सबसे ज्यादा मजा आ रहा है। और सब कुछ देखो यार, ये कितना मेरे को काफी अचंभा सा हो रहा है। मैं वैसे आया था, मैं तब भी आया था, मैं मुंबई तक आया था जब दिल्ली से, पर पता नहीं इस बार कुछ ज्यादा कंफर्ट महसूस हो रहा है इंडियन रेलवे के साथ। बस खाना इंप्रूव करवा लो यार, खाना बड़ा गंदा है, बहुत महंगा देते हो यार खाना, और क्वालिटी भी बेकार होती है, क्वांटिटी भी कम होती है। बस खाने पे ध्यान दो भाई, बाकी सब अच्छा है, अच्छा कर रहे हैं, इम्प्रूवमेंट हो रहा है बहुत। पानी पानी का देखा हमने, पानी कितना सही था वहां पे, सफाई बहुत अच्छी हो गई। खाना रह रहा है भाई, खाना करो।
Wait for me, I don't stand a chance without you, girl. It's not like you have to be somewhere right now. Why?
कितने रुपए के लिए? तो ये लिए इन्होंने नब्बे रुपए का। क्या बोलते हैं इसे? Pulao,
Biryani, veg biryani.
Veg biryani है ये, नब्बे रुपए की। कितनी होगी? दो, दो सौ ग्राम मुश्किल से होगी।
दो सौ ग्राम होगा तो लिखा होगा।
ये ये लिए इन्होंने मैगी, ये देख सकते हो, ये पचपन रुपए की है।
Fifty five rupees.
पैकेज खाना कहीं पे भी नहीं मिल रहा है, तो इस तरह के डब्बे बंद खाना मिल रहे हैं। डेढ़ सौ रुपये ये था, नब्बे रुपये, और ये है पचपन रुपये। कैसी है मैगी?
टेस्ट अच्छा नहीं है।
इसका नहीं है। और चावल
हाँ, ये चावल है, इसमें टेस्ट भी नहीं है कुछ भी नहीं है।
टेस्ट भी नहीं है, फीका है,
ये देखो पानी पानी है।
पानी पानी है।
हाँ,
ये देख लो भाई, लाइव रिव्यू देख रहे हो, पैकेज खाना मिल रहा है इतना महंगा और स्वाद भी नहीं है, पानी पानी है, हैं?
ये देखो
कितने नंबर? पांच में से एक, पांच में से एक, एक।
एक
और तुम्हारा भी पांच में से एक।
ये
<laughs>
डाउनलोड करेगा।
तो ये जो मेरे पीछे आपने देखी ये थी कृष्णा नदी। कृष्णा नदी के किनारे बसा हुआ है विजयवाड़ा सिटी, आने वाला स्टेशन। तो पहुंच गए विजयवाड़ा। विजयवाड़ा का मतलब होता है प्लेस ऑफ विक्ट्री। यहाँ पे ये कृष्णा नदी के किनारे पे है और काफी दूरी कवर हो गई है। सही टाइम पे चल रही है ट्रेन, काफी क्लीन है सब कुछ यहाँ पे। मास्क जरूरी है, मैं अंदर चला जाता हूँ वापस, मास्क जरूरी है। दस मिनट का हॉल्ट है यहाँ पे।
अंडा वाला, सादा वाला, चिकन वाला।
कितने का है?
सादा वाला सत्तर, चिकन वाला सौ, अंडा का अस्सी, दो दो।
ये कितने का है? Forty rupees. Forty. चार ब्रेड, दो ब्रेड का,
Three bread.
Three bread.
चलेंगे।
ये बेटर है उससे, वो जो पैकेज वाला वो जो है। एक तरफ से सिका, पीछे पलट के दिखाना पूरा इधर से।
बढ़िया लगा ले ला जाइए घर तो
दे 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 दे
<laughs>
कच्चा कच्चा दे दे।
आ जाने जरा तो सोनीपत बिहार चलना।
हाँ, एक तरफ से कच्चा भी है।
हाँ बढ़िया ला बढ़िया व्यवस्था कर ला जाइए ला।
तो अभी शाम के पाँच बज गए हैं, दूसरा दिन है, कल पहुंचेंगे हम। पहला दिन चला गया, आज दूसरा दिन है और कल तीसरे दिन हम दिल्ली पहुंच जाएंगे। ये है बल्लारशाह रेलवे स्टेशन। इसको मतलब क्लीन क्लीन वाली कोई दो हज़ार अठारह में हुई थी, तो ये सौंदर्यकरण में इसने दूसरा स्थान पाया था। ये रेलवे स्टेशन काफी साफ है और आजकल तो कोरोना की वजह से सारा ही साफ है, ट्रेन भी साफ है, पानी भी सही आ रहा है, सब सही है। खाना सुधारो भाई, खाना बेकार लगता है और कम क्वांटिटी भी आती है। खाने को इम्प्रूव करने की जरूरत है। ये अपनी ट्रेन खड़ी है, काफी महंगा रहता है अभी भी खाना। तो ये बिरयानी लिए हमने चालीस रुपए की, वैसे दो अंडे की है अस्सी रुपए की और एक अंडे की होती है चालीस रुपए की।
हाँ ठीक है।
ये है इसके अंदर एक अंडा और छोटे वाले चावल और ये इसके साथ आम का अचार।
ठीक है।
मजबूरी में खाना ही पड़ता है सबको। ठीक है, सूखे सूखे से चावल है और चालीस रुपए का है, मतलब चावल तो उतने ही है पर अंडा एक है। ठीक है यार, काम चला वो होता है यहाँ पे। पैकेट वाला जो है ना, जो हल्दीराम का, वो तो बिल्कुल ही अस्सी रुपए का था, नहीं डेढ़ सौ रुपए का था, और उसके अंदर दो सौ ग्राम चावल लिखा हुआ था। वैसे कम ही लग रहा था देखने में, बहुत थोड़े से चावल और थोड़ी सी करी थी राजमा। वो तो बिल्कुल भी डब्बे वाला तो लेना ही मत, ये फिर भी ठीक है, क्वांटिटी तो आती है कम से कम।